नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। एलोपैथी पर रामदेव के बयानों का विरोध, डॉक्टरों ने एक जून को मनाया काला दिवस। हमारी दूसरी खबर है मध्य प्रदेश से, जहाँ पर डॉक्टरों के 4900 पद खाली पर कोई दावेदार नहीं। तीसरी लहर से कैसे लड़ेगा राज्य। अफगानिस्तान में अपना सबसे बड़ा बेस 20 दिन में खाली करेगा अमेरिका, तेजी से हो रही वापसी की तैयारी। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में 1.33 लाख नए मामले, 3207 मरीजों की मौत। पिछले दिनों पतंजलि के मालिक रामदेव ने एलोपैथी के खिलाफ ऐसे विवादित और तर्कहीन बयान दिए थे जिसका देश भर के डॉक्टरों ने विरोध किया था। आयुर्वेदिक इलाज को एलोपैथी से ऊपर बताने वाले रामदेव ने न सिर्फ एलोपैथी का मजाक बनाया था, बल्कि कोरोना की वजह से मर रहे डॉक्टरों की मौत पर भी भद्दे मजाक किए थे। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने रामदेव पर मामले दर्ज करने के साथ ही इन बयानों का विरोध जारी रखा है और रामदेव पर कार्रवाई की मांग भी कर रहे हैं। इसी सिलसिले में कल यानी 1 जून को देश भर के डॉक्टरों ने रामदेव के इन बयानों को के खिलाफ और उनकी गिरफ्तारी के मांग के साथ काला दिवस मनाया। हालाँकि डॉक्टरों ने अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से निभाते हुए यह साफ कर दिया कि इससे मरीजों के इलाज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लिहाजा डॉक्टरों ने आज अपने हाथों पर काले कपड़े बांधकर मरीजों का इलाज किया। देश के कई वर्गों के लोगों ने रामदेव के इन बयानों को लापरवाह और गलत बताया है और उन पर कार्रवाई की मांग भी हो रही है। कोविड-19 की विनाशकारी दूसरी लहर और सर पर सवार तीसरी लहर की चेतावनी ने मध्य प्रदेश सरकार को और ऑक्सीजन, वेंटिलेटर और बेड तैयार रखने पर मजबूर कर दिया है। लेकिन क्या राज्य की स्वास्थ्य प्रणाली में मौजूद सबसे बड़ी खामियां पर ध्यान दिया जा रहा है, जो खामियां डॉक्टरों और अन्य स्वास्थ्यकर्मियों की कमी के चलते मुंह बाए खड़ी है। कई डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी जो महामारी के मामलों की बढ़ती संख्या से जूझ रहे हैं, के पास अन्य महत्वपूर्ण चिकित्सा जरूरतों के बारे में बताने के अलावा रोगियों को कोविड के हाथों खोने के बारे में बताने के लिए दिल दहला देने वाली कहानियां हैं, क्योंकि उनका मानना है कि अगर कुछ और स्वास्थ्यकर्मी होते तो लोगों को बचाया जा सकता था। इसके साथ ही प्रदेश के 13 मेडिकल कॉलेजों में 2814 स्वीकृत पदों में से करीब 856 पद खाली पड़े हैं, जिनमें जबलपुर में सबसे ज़्यादा 96, छिंदवाड़ा में 92 और शहडोल में 89 पद खाली हैं। भोपाल के जीएमसी में सबसे कम यानी 37 पद खाली हैं। साथ ही 2650 विशेषज्ञ डॉक्टरों, 1400 चिकित्सा अधिकारियों, 8000 नर्सिंग स्टाफ आदि के पद भी खाली पड़े हैं। विभिन्न मेडिकल स्टाफ के 40,000 पदों में से करीब 45% सीटें खाली पड़ी हैं। ऐसे में कोरोना की तीसरी लहर जब आएगी तब मध्य प्रदेश का प्रशासन इससे कैसे निपटेगा, यह चिंता का विषय है।
अमेरिकी सेना में अफगानिस्तान से अपने सैनिकों की घर वापसी की तैयारी कर ली है। अगले 20 दिनों में अमेरिका बगराम एयरबेस को अफगानिस्तान के सुरक्षा बलों को सौंपेगा। मामले से संबंधित एक अधिकारी ने मंगलवार को बताया कि वॉशिंगटन से दबाव बनाया जा रहा है कि हम अफगानिस्तान से अपनी आखिरी टुकड़ी को भी हटा लें। अमेरिकी सेना लगभग 20 दिनों में अपना मुख्य बगराम एयरबेस अफगान बलों को सौंप देगी। गौरतलब है कि कई दशकों बाद अमेरिकी सेना अफगानिस्तान से वापस बुला रहा है। अफगानिस्तान से अमेरिकी नाटो सैनिकों का पूरा निकास लगभग पूरा होने वाला है। एक अमेरिकी रक्षा अधिकारी ने इस बात की पुष्टि करते हुए कहा कि हम बगराम एयरबेस को सौंप देंगे। लगभग 20 दिनों में हैंडओवर की प्रक्रिया को पूरा कर लिया जाएगा। रक्षा मंत्रालय की तरफ से इस प्रक्रिया को सफलतापूर्वक प्रबंधित करने के लिए विशेष समितियों का गठन किया था। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 2 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के एक लाख बत्तीस हजार सात सौ अट्ठासी नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से आज फिर 3000 से ज्यादा यानी 3207 मरीजों की मौत हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ तिरासी लाख सात हजार आठ सौ बत्तीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख पैंतीस हजार एक सौ दो लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित बयानबे दशमलव चार आठ फीसदी यानी दो करोड़ इकसठ लाख उन्यासी हजार पचासी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर छह दशमलव तीन तीन फीसदी यानी सत्रह लाख तिरानवे हजार छह सौ पैंतालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की इक्कीस करोड़ पचासी लाख छियालीस हजार छह सौ सड़सठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से तेईस लाख संतानवे हजार एक सौ इक्यानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।